Hello everyone, my name is doctor Harish Grover और आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे, जिसमें हम Spine से जुड़ी सारी प्रॉब्लम का विस्तार में बात करते हैं और जितने भी एलिमेंट्स हैं, जितनी प्रॉब्लम है, उनका आपको सोल्यूशन भी बताते हैं। और आज का जो टॉपिक है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आज का टॉपिक का जो नाम है वो है Spine के बैक पेन में हम किन किन सावधानी, किन किन बातों का ध्यान रखें और बैक पेन को हम कैसे बचा सकते हैं। बेसिकली बैक पेन में हम किन किन बातों का ध्यान आपको रखना है। देखिए, बैक पेन आज के दिन अस्सी परसेंट लोगों को है because of the poor posture, कभी किसी को लिफ्ट की वजह से या जिम इंजरी की वजह से। तो बैक पेन के precautions को हम लोग ब्रॉडली तीन भागों में डिवाइड करेंगे। पहला भाग होगा रेड जोन, दूसरा ब्लू जोन और तीसरा ग्रीन जोन। जो रेड जोन है वो रहेगा एक महीने तक, ज़ीरो डे से एक महीने तक। मान लीजिए अगर आपका आज पेन हुआ है तो एक महीने तक आप रेड जोन में रहेंगे, जिसमें बैक पेन का दोबारा आने के चांसेस, दोबारा लैप्स होने के चांसेस सेवेंटी परसेंट रहते हैं, जिसमें आपको बैक पेन का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा। इसमें आपको चार चीज़ बहुत ज़्यादा ध्यान रखनी है। पहली चीज़ ये है कि आप बेंड ना करें, स्लाउच ना करें, लिफ्ट नहीं करना आपको, कोई भी पुलिंग पुशिंग नहीं करना। अ, दूसरा, अ, आप किसी भी सॉफ्ट चेयर पे, सॉफ्ट बेड पे या किसी भी ऐसी चीज़ जो सॉफ्ट है, गद्दा जैसे हो गया, इस पर आप बिल्कुल भी मत बैठें। अम, ज़्यादातर लोग स्नीजिंग कफिंग में गलती करते हैं, तो जब भी आपको स्नीज़ या कफ करना हो तो आपको इस तरीके से आप पकड़ें और ऊपर की तरफ गर्दन करके स्नीज़ या कफ करें, आप झुके नहीं बहुत ज़्यादा, क्योंकि आपके बैक में दोबारा से जर्क लग सकता है। कमर की बेल्ट पहनना एक अच्छा आइडिया हो सकता है, कमर की बेल्ट आप ज़रूर पहनें पहले पंद्रह दिन तक। दूसरा, रेस्ट की बात आती है तो रेस्ट आपको सिर्फ तीन दिन करना है, तीन दिन से ज़्यादा रेस्ट बिल्कुल ना करें, क्योंकि मांसपेशियां कमर की कमज़ोर पड़ सकती हैं इसके बाद में। बाइक चला बिल्कुल भी मत चलाइए बाइक आप, और गाड़ी में ड्राइव अगर आप लंबा सोच रहे हैं तो आप ऐसा ना करें, क्योंकि एक बुरा आइडिया हो सकता है। आप ज़्यादा अगर लंबा ट्रैवल करेंगे तो आपका कमर का दर्द दोबारा बढ़ सकता है। आ, जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है इसमें, फ़िज़िकल रिलेशनशिप नहीं रखें अपने पार्टनर से कम से कम पंद्रह दिन तक तो, क्योंकि इसमें जब जर्की मोशन होती है तो शायद आपका पेन कमर का दोबारा बढ़ सकता है। ये, ये था आपका रेड जोन। सो अब हम, अब हम बात करते हैं ब्लू जोन की। ब्लू जोन यानी जब आपका पेन एक महीना पुराना हो चुका होता है लेकिन अब आपको अभी भी पेन है, फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा पेन है, इसका मतलब ये एक डिस्क बल्ज हो सकता है, एक डिस्क इंजरी हो सकती है मोस्ट प्रोबेबली, क्योंकि एक नॉर्मल मसल स्पाज्म का नहीं है। तब उसमें आपको ध्यान रखना है कि ये जोन जो है वो एक महीने से तीन महीने चल सकता है, यानी तीन महीने तक पेन एक्सटेंड हो सकता है। इसमें आपको क्या ध्यान रखना है कि ये आपको चार पांच चीज़ें जो मेन मेन हैं मैं आपको बता देता हूँ। इसमें बेंडिंग थोड़ा रखें आप, लिफ्टिंग थोड़ा कर सकते हैं टेन फिफ्टीन के जी तक, इससे ज़्यादा ना करें। अगर आपने थर्टी के जी से ज़्यादा वज़न उठाया है तो आपका पेन दोबारा आ सकता है।
फिजिकल रिलेशनशिप ट्वाइस वीक रखें, इससे ज़्यादा नहीं रखें क्योंकि जर्की मोशन से आपका पेन क्या पता दोबारा बढ़ जाए। पुलिंग पुशिंग जिस तरीके से है, अगर आपने बेबी उठाना है या कोई और चीज़ आपने लिफ्ट करनी है, किचन में काम करना है, तो कमर की बेल्ट या वगैरह आपको सपोर्ट कमर पे आप ज़रूर लें। सोफ़ा, सॉफ्ट चेयर और सॉफ्ट बेड को अभी भी अवॉइड करें आप, हार्ड बेड ही यूज़ करें, हार्ड बेड सोने के लिए यूज़ करें और अपने कमर के बल सोएं, पेट के बल बिल्कुल भी ना सोएं। गाड़ी में अगर आपने ट्रैवल की प्लानिंग है, आप ट्रैवल करना चाहते हैं तो आप गाड़ी में आप बीच बीच में ब्रेक लें, हर एक घंटे में, हर सेवेंटी हंड्रेड किलोमीटर में आप एक ब्रेक लें और गाड़ी आप चला सकते हैं धीरे धीरे करके। कमर का बेल्ट या कमर का सपोर्ट जो है गाड़ी में आप ज़रूर रखें, जो आपकी हेल्प करेगा। जिस तरीके से जैसे हम बाइक की बात करते हैं तो इस जोन में भी आप बाइक को थोड़ा अवॉइड करें क्योंकि पेटहोल्स जैसे सड़क पे होते हैं, झटका लगने से क्या पता आपका दोबारा पेन आ सकता है। सो, अब तीसरा जोन जो आता है वो है ग्रीन जोन, जिसमें आपका पेन ऑलमोस्ट चला जा चुका होता है और 95% लोग तक ठीक हो जाते हैं। ऐसे कुछ लोग होते हैं जो अभी भी ठीक नहीं होते, उनका सीवियर डिस्क बल्ज शायद हो सकता है, लेकिन उनको भी यहाँ पे सावधानी रखनी है जिनका ठीक हो चुका है और जिनका ठीक नहीं हो चुका है। जिनका ठीक नहीं हुआ है अभी तक सीवियर पेन है तो वो रेड जोन वाले जितने भी precautions हैं अभी तक तीसरे महीने के बाद भी जारी रखें, और जिनका पेन 80% 90% जा चुका है और थोड़ा बहुत बचा है या बिल्कुल ही ठीक हो चुके हैं तो उनके लिए चार पांच चीज़ें जो हैं ग्रीन जोन में भी आपने देखना है। ग्रीन जोन में आमतौर तो बिल्कुल ठीक पेशेंट हो चुका है, फिर भी आप गाड़ी जैसे है आप ब्रेक बीच में, गाड़ी के ब्रेक बीच में ब्रेक लें। आप बहुत लंबी जर्नी एक साथ छः आठ दस घंटे की जर्नी आप ना करें। ऑफिस में अगर आप बैठे हैं तो थोड़ा थोड़ा इधर उधर आप थोड़ा थोड़ा मूव होते रहिए, फोर्टी फाइव मिनट्स में एक आप ब्रेक लीजिए, थोड़ा गुनगुना पानी पीते रहिए, थोड़ा स्ट्रेच अपने आप को करते रहिए। बाइक थोड़ा दस ten fifteen twenty kilometre maximum चला सकते हैं। हाँ, अपने आप को गड्ढों से ज़रूर बचाइए आप। सबसे इम्पोर्टेंट बात ग्रीन जोन में है क्या ये है, ग्रीन जोन में पेशेंट वैसे तो पूरा ठीक है, कमर में कोई परेशानी नहीं है, फिर भी आपने करना क्या है कि ग्रीन जोन में आप जैसे कि बहुत सारा लिफ्टिंग है, बहुत बड़ा, बहुत जैसे आप पुश कर रहे हैं गाड़ी को, या मान लीजिए घर में आप किसी की हेल्प कर रहे हैं, या किचन में कोई जिस तरीके का सामान उठा के बहुत भारी उठा रहे हैं, तो उसमें आपको सावधानी रखनी पड़ेगी, आपको घुटने बेंड करके वो काम करना पड़ेगा। जितना आप बैक पेन से, बैक पेन जैसे आपका ख़त्म हो गया और जितना आप दूरी बनाएंगे, यानी बैक पेन वापस नहीं आ रहा, इतने दिन जितने दिन निकालेंगे बैक पेन उतना ज़्यादा आपको वापस आने के चांसेस कम रहेंगे। फिर भी जैसे कि हमने बात करी थी, ग्रीन जोन में पेन वापस आने के सेवन से सिक्स परसेंट चांसेस फिर भी रहते हैं, वापस पेन आ सकता है। आप इसमें से बिल्कुल सावधानियां रखें because curve उस तरीके से रिस्टोर नहीं हो पाता अभी तक और नसें पूरा खुली नहीं होती हैं, तो बैक पेन की एक्सरसाइजेज आप बिल्कुल ज़रूर आप करें। बैक पेन की कौन सी एक्सरसाइज करनी है उसका हमने एक वीडियो बना रखा है, आपका लिंक वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा। तो उसमें आपको ऐसे करना है कि अगर आप हैं रेड जोन में, यानी आपका पेन पंद्रह दिन बीस दिन या महीना पुराना है, तो आप Profile वन एक्सरसाइजेज करिए।
अगर आपका पेन बेटर है, आपकी ऑफिस आप रिज्यूम करना चाहते हैं, आप अपनी एक्टिविटी दोबारा रिज्यूम करना चाहते हैं और आपका पेन बहुत हद तक ठीक हो चुका है और आप आप ब्लू जोन में आ चुके हैं, तो आप Profile 2 exercises करें। सबसे इंपॉर्टेंट बात, दोनों exercises को पोस्ट वॉकिंग करें। पहले आप आधे घंटे की वॉकिंग करें धीरे धीरे करके। अगर आप रेड जोन में हैं तो आधे घंटे की वॉकिंग करके आधे घंटे की exercises करें Profile 1। अगर आप ब्लू जोन में हैं या ग्रीन जोन में हैं तो आधे घंटे की वॉकिंग करके 45 मिनट्स की Profile 2 exercises करें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you.